अब आपको इंडिया का अपना OTT platform देखने के लिए मिलेगा, जिसमें कि आपको लाइव टीवी चैनल का रियली एंजॉयमेंट जो है क्या वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि जिस तरीके से लॉन्च किया जा रहा है Prasar Bharati के द्वारा वो कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ी बिग अपडेट है। मतलब पहले Prasar Bharati जो मेनली टारगेट कर रही थी कि आपको लाइव टीवी चैनल किस तरीके से मोबाइल में दिखाए जाएं और विथआउट इंटरनेट दिखाए जाएं, बट वो मोटिव किस तरीके से चल रहा है वो बात अलग है। लेकिन अब Prasar Bharati की जो मेनली एक बहुत बड़ी अपडेट आई है वो आई है OTT platform को लेके। लेकिन Prasar Bharati एक्चुअली आपका आकाशवाणी हो गया, मतलब रेडियो चैनल जो कि गवर्नमेंट के द्वारा कंडक्ट किए जाते हैं, जिसमें कि आप नॉर्मली सुन लेते हैं गाने पुराने और जो भी चीज़ें हैं जो आकाशवाणी पे प्रसारित की जाती हैं। और दूसरा आपको देखने के लिए मिलता है डीडी न्यूज़ हो गए, डीडी के जो भी प्रोग्राम होते हैं वो Prasar Bharati ही मैनेज करता है। बात करी जाए तो इस टाइम सेंट्रल गवर्नमेंट मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से रियली बहुत ज़्यादा मेनली इनिशिएटिव लिया जा रहा है, जिससे कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट दिए जा सकें, जैसे कि अलग अलग प्लेटफॉर्म के द्वारा। जैसे कि बात करी जाए तो Prasar Bharati हो गया, अब एक नई चीज़ लेके आ रहा है OTT platform, जिससे कि आम लोगों का बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा। जो ज़्यादा पैसे खर्च कर रहे हैं आप नॉर्मली लाइव टीवी चैनल देखने के लिए, वो आपको अब कहीं ना कहीं बहुत अच्छे मार्जिन में या बात की जाए तो फ्री ऑफ कॉस्ट देखने के लिए मिल जाएंगे। बात करी जाए बीएसएनएल की कि अपग्रेडेशन चल रहा है 4G से 5G में, मतलब मेनली 4G में, उसके बाद आपको 5G में देखने के लिए मिलेगा। मतलब government of India mainly target जो अभी पब्लिक कंपनियां जो बहुत टाइम से मतलब अराउंड 10 साल से मेनली कंसिडर नहीं किया गया था, उन्हें दोबारा से उठाने की कोशिश की जा रही है आम लोगों के बीच में लेके आने की। यहाँ पे बात करी जाए तो Prasar Bharati Launch करने वाली है Prasar Bharati OTT platform, वो भी इसी महीने आपको देखने के लिए मिल जाएगा। उसके लिए जो मेन चीज़ें हैं वो किस तरीके से Prasar Bharati लेके आए, क्योंकि ऐसा ना हो कि OTT platform launch कर दिया लेकिन उस पर कंटेंट ना मिले, इसलिए प्रमोट करने के लिए mainly Indian volume knowledge through family friendly content लेके आए जाएंगे, जिसे कि आप फैमिली के बीच में बैठ के भी आराम से देख सकें। क्योंकि ज़्यादातर लोग आज की डेट में स्मार्ट टीवी लेते हैं जो कि OTT platform ईजिली सपोर्ट करता है। तो Prasar Bharati डायरेक्टली आपके घर में पहुंचना चाह रहा है, जिसके द्वारा वो आपको ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे कंटेंट और अपनी अर्निंग सोर्स भी इंक्रीज़ कर सके। क्योंकि ये जो मतलब मेनली OTT platform programme है वो अभी जो डिज़ाइन किया गया है वो एक साल के लिए किया गया है कि आपको एक साल के अंदर ही अभी ये देखने के लिए मिलेगा। लेकिन इसे देखते हैं कि किस तरीके से इस पर ज़्यादा से ज़्यादा OTT मतलब Live TV Channels पे ही ध्यान दिया जाता है या और भी OTT platform को मर्ज किया जाता है, ज़्यादा से ज़्यादा लोग ईजिली तरीके से इसे खरीद सके। एक वो भी कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट पार्ट बनेगा, क्योंकि अब लाइव टीवी चैनल अपने आप तो आने जाएंगे। Prasar Bharati ने इसलिए इनविटेशन एप्लीकेशन फॉर्म निकाला जिसमें कि जो ऑन बोर्ड परमिट लाइसेंस मतलब जो किसी भी लाइव टीवी चैनल को चाहिए होता है लीनियर टीवी चैनल्स के लिए, तो उन्हें स्ट्रीम करने के लिए मतलब Prasar Bharati OTT platform पे स्ट्रीम करने के लिए वहाँ पे बात करी जाए तो कंपनियों के लिए इनविटेशन फॉर्म निकाल दिया है। अब यहाँ पे क्या बात है, क्योंकि ऐसा नहीं है क्योंकि बहुत ज़्यादा आपको ऐसे लाइव टीवी Broadcaster देखने के लिए मिल जाते हैं जो कि लाइव टीवी चैनल आप देखते हैं, लेकिन यहाँ पे बात करी जाए तो सिर्फ ये कंपनी ही जिन लोगों ने actually valid permit and licence ले रखे हैं ministry of information and broadcast की तरफ से, वो ही कंपनियां जो हैं downlink and distribution of satellite channel जो है वो ही अब कहीं ना कहीं Prasar Bharati OTT platform पे डाल सकती है। बट आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। रेगुलर अपडेट के लिए एक चीज़ जरूर कहना चाहूँगा, जैसे कि आप अमेजोन फ्लिपकार्ट से शॉपिंग करते हैं वो अपना प्लेटफॉर्म चार्ज हर प्रोडक्ट पे बहुत ज़्यादा देता है, बट इंडिया मार्ट आपको एक ग्रेट अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करवाता है मैक्सिमम सारे प्रोडक्ट पे, क्योंकि यहाँ पे आपको सस्ते इसलिए मिलते हैं, ये डायरेक्टली मैन्युफैक्चरर डीलर से डील करवाता है, तो इसलिए बीच का ब्रोकेज नहीं लगता और आपकी बहुत बड़ी सेविंग हो जाती है। इसी वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहाँ पे जा सकते हैं और चेक कर सकते हैं एटलीस्ट क्या बड़ा डिफरेंस आपको देखने के लिए मिलता है। वापस आते हैं टॉपिक पे, क्योंकि यहाँ पे बात करी जाए तो किस तरीके से Prasar Bharati ने अपनी कैटेगराइज कर रखा है चैनलों के लिए और किस तरीके से आपको टीवी चैनल देखने के लिए मिलेंगे। जैसे कि एज पर प्रेस रिलीज ये हमें देखने के लिए मिलता है, mainly target news and non news channel को रखा गया है, लैंग्वेज वाइज चैनल को रखा गया है, जिसमें कि आपको इस तरीके से एक बड़ा डिस्ट्रीब्यूशन देखने के लिए मिलेगा। लेकिन एक सबसे बड़ी दुविधा ये भी है, तब कोई भी live TV channel actually Prasar Bharati पे अपने चैनल को ब्रॉडकास्ट करेगा, स्ट्रीम करेगा, तो वो भी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ अमाउंट की तो एक्सपेक्टेशन करेगा कि गवर्नमेंट के द्वारा मुझे अच्छे मिलना चाहिए। यहाँ पे गवर्नमेंट का ही प्रॉफिट है, क्योंकि जिस तरीके से एडवर्टाइजिंग है अभी ज़्यादातर प्राइवेट कंपनियों के हाथ में चल रही है, तो उसे दोबारा से खींचने की कोशिश है कि किस तरीके से अब लिया जाए। तो इसलिए Prasar Bharati ने एक्चुअली शेयर रेवेन्यू मॉडल पे ये काम किया है, जिसमें कि एडवर्टाइजिंग रन होगी लाइव टीवी चैनल के दौरान। तब आप लाइव टीवी चैनल देखते हैं तो उसमें एक्चुअली बीच में मिड ऐड आते हैं, तो वहाँ पे जो शेयर रेवेन्यू रखा गया है वो इस तरीके से रखा गया है कि पैंसठ रेशियो पैंतीस का मतलब पैंसठ परसेंट जो है वो Broadcaster को मिलेंगे एक्चुअली पैसे, और पैंतीस मतलब एक सोचिए कि एक रुपया है जिसमें कि पैंसठ पैसे जो हैं वो एक्चुअली Broadcaster को मिल जाएंगे, जो live TV channel Prasar Bharati पे वो कर रहा है। लेकिन याद रखिएगा इस पे व्यूइंगशिप आना चाहिए, ऐसा नहीं है कि ऐड चल रहे हैं लेकिन व्यूइंगशिप नहीं आ रही तो इसमें कोई भी प्रॉफिट नहीं होगा। और पैंतीस पैसे जो हैं एक रुपये में से वो Prasar Bharati रखेगा, जिसमें कि वो अपने प्लेटफॉर्म को भी मेंटेन रखेगा लाइव टीवी चैनल के लिए, उस पर एडवर्टाइजिंग भी देगा और उस पर एडवर्टाइजिंग जो भी एडवर्टाइज़र है वो एडवर्टाइजिंग करना चाहते हैं उनका भी ध्यान रखेगा। मतलब मैक्सिमम जो काम है वो Prasar Bharati करेगा और लाइव टीवी चैनल का काम है एक्चुअली ऐसे कंटेंट लेके आना जो कि फैमिली फ्रेंडली कंटेंट हो, जिसमें कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग फैमिली के साथ बैठ के देख सकें। जो एक्चुअली लास्ट डेट है लाइव टीवी चैनल Broadcaster के लिए कि वो अपना live TV channel Prasar Bharati OTT platform पे डाल सकें, वो 12 अगस्त 2024 है, जिसमें कि Prasar Bharati OTT platform को अब कहीं ना कहीं नए कंटेंट लाइव टीवी चैनल के तौर पे देखने की ज़रूरत पड़ेगी। अब सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, क्या ये सब लोगों के लिए अवेलेबल होगा? तो ऐसा नहीं है, सिर्फ ये इंडिया में ही अवेलेबल होगा। आप आउट ऑफ कंट्री चाहते हैं तो वहाँ पे ये अवेलेबल नहीं होगा इतनी आसानी से, क्योंकि ये प्योर गवर्नमेंट की बात करी जाए तो संस्था ही है, तो इसलिए यहाँ पे जो भी ब्रॉडकास्टिंग होगी वो ओनली फॉर इंडिया के लिए होगी। लेकिन यहाँ पे अब किस तरीके से जो बाकी OTT platform है उन्हें किस तरीके से मर्जअप किया जाएगा या सिर्फ लिमिटेड चैनल, क्योंकि Prasar Bharati अपना खुद का लाइव टीवी चैनल जैसे कि डीडी न्यूज़ की बात करें और डीडी चैनल हो गए, या बात करी जाए तो आकाशवाणी, वो खुद यूट्यूब पे स्ट्रीम करता है। तो देखते हैं कि इसी महीने लॉन्च हो रहा है OTT platform, उसकी हम पूरी फुल डिटेल लेके आएंगे और उसमें आपको क्या नया देखने के लिए मिलेगा और क्या किस तरीके से इसे मॉडलाइज किया जाएगा लोगों के लिए, वो भी कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट होगा। ये वीडियो आपको अच्छी लगे रेगुलर अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।